तो देखो हीरो का जो maverick 440 है, उसकी प्राइस आ चुकी है और साथ ही इस बाइक का बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि जिस प्राइस पॉइंट पे ये बाइक आई है, क्या ये प्राइस पॉइंट जस्टिफाई करती है या नहीं। तो इसके लिए हमने इसी की similar bike Harley Davidson X four के साथ में थोड़ी सी कंपेरिजन भी करने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑन पे कर देना। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं maverick 440 की प्राइस की। तो इसकी जो बेस वेरिएंट है एक लाख निन्यानवे हजार रुपीज प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हुई है। मिड वेरिएंट दो लाख चौदह हजार की प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हुई है एंड जिसकी टॉप वेरिएंट है वो दो लाख चौबीस हजार की प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हुई है। सिमिलरली बात कर ले Harley Davidson X four forty की, तो इसके अंदर भी आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलती है, डेनिम, विविड और एस। तो वहीं पे अगर बेस वेरिएंट की बात करें डेनिम की, तो दो लाख उनचालीस हजार पांच सौ रुपए की प्राइस पॉइंट पे ये आती है। एंड विविड की बात करें तो दो लाख उनसठ हजार रुपए, मतलब two lakh and fifty nine thousand rupees की प्राइस पॉइंट पे ये आती है। और वहीं पे एक्स फोर फोर्टी एस की बात करें तो दो लाख सेवेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज के प्राइस पॉइंट पे एस वाला वेरिएंट हमें देखने को मिलती है। ओके, तो अगर बात करें हीरो की maverick 440 की बुकिंग की, तो हीरो की जो ऑफिशियल साइट है हीरो मोटोकॉर्प, वहां जाके आप हीरो की maverick 440 को बुक कर सकते हो। एंड इसकी बुकिंग डेट है 15 मार्च है। उसके बाद अप्रैल या मई के महीने में आपको इस बाइक का जो डिलीवरी है वो स्टार्ट हो जाएगी। एंड बुकिंग की प्राइस की बात करें तो पांच हजार रुपए इस बाइक की बुकिंग प्राइस है। ओके, तो यहाँ पे maverick 440 की बात करें या फिर हार्ले डेविडसन एक्स फोर फोर्टी की बात करें तो दोनों ही बाइक सेम इंजन के ऊपर बेस है, 440 सीसी का इंजन है। फ्रंट में वैसे तो दोनों ही के अंदर आपको एलईडी लाइट सेटअप देखने को मिल जाती है, बट जब आप इन दोनों बाइकों के सामने में एक्चुअल में खड़ा होकर के देखोगे ना, तब इन दोनों बाइकों के फ्रंट की हेडलाइट में आपको डिफरेंट दिख जाएगी। दोनों ही बाइकों के अंदर आपको 13.5 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाती है, but tyre size and tyre profile both are different. Hero की maverick 440 के अंदर आपको 17 इंच का रियर में एंड 17 इंच का फ्रंट में टायर साइज देखने को मिल जाएगा। एंड बेस वेरिएंट के अंदर आपको स्पोक व्हील देखने को मिलेगा एंड टॉप वेरिएंट के अंदर आपको अलॉय व्हील देखने को मिलेगा। एंड वहीं पे हार्ले डेविडसन एक्स फोर फोर्टी की बात करें तो इसके रियर में आपको 17 इंच का टायर देखने को मिलेगा एंड फ्रंट में 18 इंच का टायर देखने को मिलेगा। एंड इसके भी बेस वेरिएंट के अंदर आपको स्पोक व्हील देखने को मिल जाएगा एंड टॉप वेरिएंट के अंदर आपको मशीन कट अलॉय देखने को मिल जाएगी। अगर आप ज्यादा टूरिंग करते हो तो एक्स फोर फोर्टी के साथ जा सकते हो। वहीं पे अगर आपको सिटी के अंदर फन टू राइड चाहिए तो आपके लिए maverick 440 एक अच्छा चॉइस हो सकता है, because of दोनों की जो हैंडलिंग है ना, बोथ आर डिफरेंट. मैवरिक के अंदर आपको 803 एम एम की सीट हाइट देखने को मिलती है, वहीं पे एक्स फोर फोर्टी के अंदर आपको 805 एम एम की सीट हाइट देखने को मिलती है। ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बट फिट एंड फिनिश की बात करें तो जो हार्ले डेविडसन की एक्स फोर फोर्टी है उसकी फिट एंड फिनिश काफी अच्छी है एंड maverick 440 की फिट एंड फिनिश और अच्छी हो सकती थी। दोनों ही बाइकों के अंदर काफी सारा सिमिलैरिटी है, like six speed gear box, dual channel ABS और इंजन भी सेम ही है, बट जो मैवरिक 440 के इंजन है उसको थोड़ी सी डिट्यून करी गई है बिकॉज ऑफ दोनों ही बाइक 27 bhp का पावर जनरेट करती है, बट मैवरिक 440 के अंदर आपको 36 एनएम की टॉर्क मिलती है एंड हार्ले डेविडसन X440 के अंदर आपको 38 एनएम की टॉर्क देखने को मिलती है। यहाँ पे देखा जाए तो कुछ चीजें डिफरेंट होना लाजमी है बिकॉज ऑफ जो हार्ले डेविडसन X440 है उसकी प्राइस थोड़ी सी ज्यादा है, तो वो बाइक जो है प्रीमियम पोर्शन को टच करती है। लाइक हीरो की मैवरिक 440 के अंदर आपको रेगुलर टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाती है एंड वहीं पे हार्ले डेविडसन X440 के अंदर आपको यूएसडी फ्रंट फॉग देखने को मिलती है। दोनों ही बाइकों के अंदर फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिल जाती है, बट हार्ले डेविडसन X440 के अंदर आपको प्रीमियम टच वाली डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलती है। प्रीमियम टच का मतलब प्रीमियम चीजें भाई, प्रीमियम टच स्क्रीन वाला डिस्प्ले मत समझ जाना। सो आज का इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे कर देना। मिलते हैं कल की एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।